हेलो, वेलकम टो टेक्चनमित, आज की सेशन में हम एक और मैथड कवर करेंगे, जो है ends with, ठीक है, तो इसमें क्या होगा, लास सेशन में हमने दिखा था, starts with, तो यह एक तरह से उसका वाइसर वर सा मैथड ही है, जिसमें हम क्या करेंगे, कि जो भी हम आर्गुमेंट इसमें करेंगे, यह verify करेगा, कि वो हमारा string या variable है, उस particular argument से end होता या नहीं होता, ठीक है, तो इसके लिए मैंने कुछ scenarios बनाया है, total हमर पास five scenarios है, one by one हम सभी scenarios को देखेंगे, तो पहले scenario में हमने क्या कि है, एक string variable बनाया, जिसमें हमने data store कि है, शर्मित, और फिर हम उसको as it is print कर है, without any modification, तो यहाँ पर print होगा, before method used, और इसके साथ में यह concat हो जाएगा, string, फिर इसके बाद में line number 11 पर हम इस end with method का use कर रहे है, तो ends with method को use करने का syntax same ही है, आपको लिखना है string, जो भी variable आपको use करना है, variable dot, ends with, और argument में आप पास करोगे, वो character जिसको आपको check करना है, कि वो उससे end होता है या नहीं होता, ठीक है, और फिर जो भी output आएगा, वो आएगा, बुलियन में, तो बुलियन value को convert करेंगे, string में using str method, और last में back selection लगा के line को change कर रहे है, तो अब इसको save करते है, इसका output देखने के लिए में प्रेस करूँगा, ctrl, shift, tilt, यह एक terminal open करेगा, इस terminal पे हम command use करेंगे python, तो आपको लिखना है python, space, और यहाँ पर program का नहीं आएगा session23.py, और enter it करना है, ठीक है, तो यह कुछ output को print करेगा, पहले scenarios के लिए हम output देख रहे है, तो पहले में क्या रहा है, true, true इसलिए आ रहा है क्योंकि शर्मिद जो character है, वो character t से end हो रहा है इसलिए इसने value return के रही true, second scenario देखते है, second scenario में हमने क्या किया, यहाँ पे एक पूरा word पास किया है, ठीक है, तो इस बार कोई character नहीं है, हमर पास पूरा word है, तो यह verify करेगा कि क्या यह string इस word से end हो रही है, अगर यह हो रही है, तो वो return करेगा true, otherwise वो return करेगा false, तो second scenario का output आप देखोगे, तो यह भी true आ रहा है, क्यों, क्योंकि हमने यहाँ पे शर्मित पास किया है, तो tag शर्मित जो है, वो end और शर्मित से, पर एक चीज़ का ध्यान रही है, यह case sensitive होता है, अगर आपने characters में कुछ changes किये, तो वो उस according आपको output देगा, वो एक और scenario, four scenario में हम discuss क करेंगे उसका, अब scenario third में हम क्या कर रहे है, हमने एक store किया section में, और इसके पहले हम before method use प्रिंट करा देंगे, और फिर हमने argument यहाँ पर पास किया, ABC, तो यह string तो ABC से end नहीं हो रही, तो उस case में यह return करेगा false, तो अगर में page down करके आपको इसका output देखाँ, तो यहाँ पर पुट हमारा को मिल रहा है, false, जो correct है, क्योंकि यह string ABC से end नहीं हो रही, फिर हमारे पास fourth scenario, जो मैंने आपको case sensitive बताया था, तो इस case में आप देख रहे हो कि मैं यहाँ पर tag pass कर रहा हूं, तो obviously उसको नहीं मिलेगा, क्योंकि यहाँ पर शर्मित से end हो रहा है, तो अब हम इ से, यहाँ पर अगर हम इसको कड़ देते है, smallsharmit, sharmit, यह करती है, इसको save किया, program rerun किया, और इसके fifth से fourth scenario में अगर हम देखेंगे, तो हमारे को return हो रहा है, false, false इसलिए हो रहा है, क्योंकि हमने यहाँ पर word डाला है, वो small s से है, और जो actual string में है, वो capital s से है, इसलिए यह return कर रहा है, false, fifth scenario देखते है, fifth scenario थोड़ा different है, fifth scenario में हम क्या कर रहा है, जो argument पास कर रहे है, वो multiple values को hold करता है, तो यहाँ देखो कि आप welcome भी लिखा है, hello भी है, space भी है, तो यह verify करेगा कि इन तीनों में से, अगर कोई भी value से string start हो रही है, तो उस case में return करेगा true, otherwise return करेगा false, तो आप देखोगे, यहाँ पे space से start हो रहा है, और spaces list में है, तो यह true return कर रहा है, तो अगर मैं page टाउन करके output देखाओ, यह true return कर रहा है, वैसे ही अगर इस जगह पे मैं welcome से start कर दूँग, तो भी यह true return करेगा, ऐसको अगर मैं welcome से start करके फिर से run करता हूं, तो भी इस case में present है तो list में present है इसलिए true return कर रहा है अगर यही चीज मैं hello से start करूँगा तो भी यह मुझे correct output देगा hello मैं यहां भी लिखा फिर से program को run किया तो true पर यह case sensitive है अगर यहां पर में small h लिखते हूँगा तो यह false return देगा क्योंकि तो यह कुछ scenarios रहते हैं जो हम mainly use करते है start ends with के साथ में तो इसमें जो भी आपका data हो आप verify कर सकते हो कि वह एक particular argument से end हो रहा या नहीं हो रहा तो इस session के लिए इतना ही था next session में बागी topic discuss करेंगे so thank you for watching texture method तो आपके अच्छे में प्रकूण आपका अपका अच्छे में आपका अच्छे में दो आपका आपका अच्छे में आपका तो यह दो पादागे